अभी स्टूडेंट्स हम चालू कर रहे हैं 8.1 में सम नंबर वन का फोर्थ नंबर का सम हम कर रहे हैं। फोर्थ नंबर सम में इंफॉर्मेशन क्या दी हुई है वो हम पढ़ते हैं और उसके बाद उसके अंदर वैल्यू रखना है, वो वैल्यू पुट करते हैं। तो पहले कॉस थर्टी दिया हुआ है, tan forty five, cosec forty, cosec sixty. तो पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले sine thirty, tan forty five, cosec sixty और यहाँ नीचे अपॉन में दिया हुआ है sec thirty, cos sixty and cot forty five. इनका हमें इवेल्युएशन करना है। तो इवेल्युएशन करने के लिए हम चालू करते हैं सबसे पहले पॉइंट साइन थर्टी। तो आप बोलोगे सर साइन थर्टी मतलब उसकी वैल्यू है वन बाई टू। ये टेबल इसलिए रखा है कि आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आए और एक एक वैल्यू हम लिखते जाए तो आपको समझने में बहुत ईजी रहेगा। तो हमने पहले लिखा वन बाई टू, बाद में हमें दिया हुआ है टेन फोर्टी फाइव। तो आप बोलोगे सर टेन फोर्टी फाइव पे है वन, तो हम लिखेंगे वन प्लस करके one minus cosec sixty, cosec sixty तो हमारा होगा टू बाय रूट थ्री, तो लिखते हैं उसमें two by root three. Same way sec thirty, तो सेक थर्टी के बारे में लिखना शुरू करते हैं। सेक थर्टी मतलब टू बाय रूट थ्री, तो लिखते हैं two by root three, two by root three. Same way लिखते हैं कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी मतलब आप बोलोगे सर ये रहा वन बाई टू, तो आप लिखोगे plus one by two plus cot की जगह आप कॉट फोर्टी फाइव दिया हुआ है, तो आप देखोगे कॉट फोर्टी फाइव मतलब ये रहा वन। इतनी फिगर की मतलब वैल्यू की हमें ज़रूरत थी, तो हमने यहाँ लिख देना है वन अपॉन वन, कुछ नहीं है तो वन अपॉन वन भी लिख सकते हैं और वन भी लिख सकते हैं, जो भी लिखो आप। जैसे ये कंप्लीट होगा तो आप ध्यान से देखोगे तो दो पोर्शन में हमें सम को थोड़ा स्टेप बाय स्टेप जाना है। पहले ये पोर्शन सॉल्व करेंगे और दूसरे में ये पोर्शन सॉल्व करेंगे। हम साथ में कर सकते हैं लेकिन हम स्टेप बाय स्टेप करेंगे जिससे आपको क्लैरिटी ज़्यादा आएगी। तो अभी शुरू करते हैं। सबसे पहले one by two plus one इतना हमें सॉल्व करना है। तो आप बोलोगे सर वन बाई टू लेने के लिए सबसे पहले आपको एलसीएम लेना पड़ेगा, तो हमने यहाँ टू लिख दिया, यहाँ वन लिख दिया क्योंकि वही टू है अपॉन में। यहाँ कुछ नहीं है तो इंटू मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों में होगा मल्टीप्लाई डिनोमीटर और न्यूमरेटर में, तो यहाँ हो जाएगा टू, तो हो जाएगा थ्री बाई टू। सेम नीचे भी यही अपॉन में दिया हुआ है तो हम भी वहाँ डायरेक्ट लिख सकते हैं थ्री बाई टू। यहाँ पे लिखेंगे root two upon root three और यहाँ पे हम लिख सकते हैं सीधा डायरेक्ट स्टेप में टू बाय। अभी ये स्टेप ख़त्म होने के बाद हमें क्या करना होगा, तो आप बोलोगे शांति से देखोगे तो आपको करना पड़ेगा सबसे पहले यहाँ एक साइन में फ़र्क है, वो हमने यहाँ ऊपर माइनस है और नीचे प्लस है, तो कुछ कट तो होने वाला है नहीं। अभी एलसीएम लेंगे हम बाकी की टर्म का, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का। तो आप शांति से देखोगे तो यहाँ हम लिखना शुरू करेंगे, ये न्यूमरेटर है और ये डिनोमिनेटर, तो नीचे लिख दिया टू इंटू रूट थ्री, तो यहाँ पे आएगा थ्री, तो एज it is रहेगा। और आप बोलोगे सर मल्टीप्लाई करो रूट थ्री अपॉन में और न्यूमरेटर में। सेम वे यहाँ पे वन है तो आप बोलोगे सर मल्टीप्लाई भी किससे होगा, रूट थ्री में आप बोलोगे सर मल्टीप्लाई करना है आपको, रूट थ्री में मल्टीप्लाई करना है, उसके लिए आप बोलोगे सर यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करो और यहाँ से भी टू, तो ऊपर हो जाएगा फोर। जैसे ये स्टेप ख़त्म होता है सेम स्टेप हमें नीचे करना है, हम फिर से लिखते हैं टू इंटू रूट थ्री। जैसे ये स्टेप होगा तो आप बोलोगे सर यहाँ पे टू की जगह आप लिख दो, सेम स्टेप यहाँ नीचे वाला ही लिखना है तो मैं डायरेक्ट स्टेप लिख रहा हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। Four plus three into root three. जैसे ये स्टेप कंप्लीट होगा आप बोलोगे सर ये two root three two root three cut हो जाएगा, तो बचेगा कुछ इस तरह three into root three minus four, four plus three root three. जैसे ये स्टेप कंप्लीट होता है उसके बाद हमें रैशनलाइजेशन करना पड़ेगा, तो कुछ इस तरह होगा वो। अभी रैशनलाइजेशन करने से पहले आपको एक स्टेप क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। सपोज़ ये हम इस तरह लिख सकते हैं three into root three plus four. आप बोलोगे सर आपने ऑर्डर चेंज किया, ऑर्डर ही चेंज किया है, उतना ही किया है, और ऊपर same way three into root three minus four. आप बोलोगे सर इससे क्या होगा, तो जो आपको अभी मैं स्टेप रैशनलाइजेशन में कर रहा हूँ आप ध्यान से देखिए, इससे आपको क्लैरिटी आएगी। अभी हम स्टार्ट करते हैं तो आप बोलोगे सर रैशनलाइजेशन में ऐसा होता है कि यहाँ पे जो साइन होती है उसकी रिवर्स साइन हमें लेनी होती है, तो हम ऐसा कुछ लिख सकते हैं three into root three minus four, same way three into root three minus four. आप बोलोगे सर हाँ कहाँ फ़ायदा हुआ वो देखना, यहाँ पे भी माइनस फोर है, यहाँ पे भी माइनस फोर है, तो हमें कंपलसरी वो लेने से हमारा फ़ायदा वो होगा कि कैलकुलेशन जल्दी हो जाएगा। आप देखो ये आइडेंटिटी देख के आपके माइंड में क्या आना चाहिए, देख के ऐसा आना चाहिए कि सर ये तो A minus B, A minus B दो बार है, तो इनडायरेक्टली हम बोल सकते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर। और नीचे देखोगे तो नीचे तो आपको देख के ही पता चल जाएगा।
A minus B A plus B तो जिसका होगा क्या? A square minus B square. जैसे ही ये स्टेप होता है तो हम आगे जा सकते हैं। अभी स्टेप कुछ इस तरह होगा। तो ये स्टेप में हम लिखते हैं सबसे पहले ऊपर जो बोला वो three root three minus four का होल स्क्वायर और सेम वे नीचे लिखते हैं थ्री इंटू रूट थ्री का होल स्क्वायर माइनस फोर का होल स्क्वायर। जैसे ये स्टेप होगा तो उसके बाद वाले स्टेप में आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहले हम लिखते जाते हैं ये वाली आइडेंटिटी हमने जो यूज़ की है तो ये आइडेंटिटी क्या थी? A square minus two A B plus B square. यहाँ आप ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। लिखना शुरू करते हैं थ्री इंटू रूट थ्री का whole square minus two three into root three into four plus four का स्क्वायर। सेम वे यहाँ लिखेंगे तो आप बोलोगे sir three into root three का स्क्वायर क्या होगा? तो होगा नाइन और ये रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो आपका होगा थ्री तो हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। क्या होगा बच्चों? ट्वेंटी सेवन और यहाँ होगा सिक्सटीन। बच्चों ये ध्यान रखना है कि ये क्लियर होते ही आपका स्टेप बहुत इजी हो जाएगा। अभी आपको सिंप्लीफाई करते जाना है। थ्री का स्क्वायर तो अभी हमने किया, यहाँ पे ज़रूरत है ना थ्री का स्क्वायर की, तो ट्वेंटी सेवन लिखेंगे। यहाँ पे थोड़ा मल्टीप्लाई करने में ध्यान रखना है। फोर टू ज़ा बोलोगे एट, एट थ्री ज़ा twenty four root three, twenty four root three और यहाँ पे हो जाएगा सिक्सटीन। उसके बाद हम स्टेप में लिख सकते हैं ट्वेंटी सेवन माइनस सिक्सटीन करोगे तो हो जाएगा इलेवन। अभी ख़त्म होने को ही आया है स्टेप, खाली ध्यान से देखना है। तो आप बोलोगे सर अब क्या होगा? तो ये देखो सेवन ट्वेंटी सेवन और यहाँ पे है सिक्सटीन, तो आप बोलोगे sir twenty seven plus sixteen होगा forty three, forty three minus twenty four root three और अपॉन में आ जाएगा इलेवन। आपको ध्यान रखना है कि सर ये तो आंसर आ गया, ख़त्म हो गया। मेन स्टेप ये था जो सब में आपको हीरो बना सकता है या आंसर को विलन बना सकता है। ये स्टेप में आपने थोड़ी गड़बड़ी की तो आपका कैलकुलेशन बहुत लंबा हो जाएगा। तो I hope कि आप ये सम को समझ में आया होगा। प्रैक्टिस ज़रूर करना ये सम, जैसे वीडियो ख़त्म होती है उसके बाद तुरंत आप प्रैक्टिस कीजिए, उससे आपको क्लैरिटी लेवल बहुत हाई हो जाएगा। अब हम मिलेंगे सम नंबर फाइव में।